बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो प्रिंसिपल क्वांटम या Quantum Numbers क्या होते हैं, Azimuthal Quantum Number, Magnetic Quantum Number क्या होता है, स्पिन Quantum Number क्या होता है, आज हम वो देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Schrodinger जो है वो wave Equation, Schrodinger एक ऐसा साइंटिस्ट था जिसकी वजह से ही हमें ये Quantum Numbers जो है मिले हैं। 1926 के अंदर इसने एक वेव Equation दी थी, ठीक है। अब ये जो था मेनली इसने जो है वो हाइजनबर्ग की प्रिंसिपल को माइंड में रख के जो है वो नेक्स्ट Quantum Number को सेटअप किया और इसके अलावा बोहर के डिफेक्ट्स के ऊपर भी इसने एक नज़र रखी। इसने कहा ठीक है, हाइजनबर्ग ने कहा है कि वेलोसिटी और पोजीशन एट अ टाइम जो है वो हम मेज़र नहीं कर सकते, ठीक है, लेकिन उसने ये कहा कि प्रोबेबिलिटी जो है वो finding an electron is maximum, ठीक है। उसने इसने सिर्फ जो है वो बोहर के ऑर्बिट, जो बोहर ने फर्स्ट ऑर्बिट का जो रेडियस निकाला था, बताया कि वहाँ तक जो है वो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है कि वहाँ एक इलेक्ट्रॉन को जो पाया जाना, ठीक है। यानी कि इसने किसी हद तक जो है वो बोहर की एक पोस्टुलेट को सही साबित किया और इसने कहा कि हम बोहर ने उस टर्म को कहा था ऑर्बिट, और बोहर जो है वो थ्री डायमेंशनल के पास भी नहीं गया, उसने कहा था वो ऑर्बिट जो होते हैं टू डायमेंशनल होते हैं, ठीक है। लेकिन ये Schrodinger ने उसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया, उसने कहा कि उसको हम कहेंगे एटॉमिक ऑर्बिटल जहाँ पर प्रोबेबिलिटी जो है वो एक इलेक्ट्रॉन को फाइंड करने की 95% हो, और इसने जो है वो थ्री डायमेंशनल को लेकर चला। ऑर्बिटल जो थी एक ऐसी चीज़ थी which is something unknown to Bohr, ठीक है। और इसने ये बताया कि वहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉन जो है वो करेंगे, ठीक है, थ्री डायमेंशनल के अंदर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अपने भी एक्सिस के गिर्द सराउंड कर रहा है, तो उसने उसे कहा कि उस एटॉमिक ऑर्बिटल को हम इलेक्ट्रॉन जो है वो क्लाउड भी कह सकते हैं। इसके अलावा इसने जो है वो वेव मैकेनिकल मॉडल दिया Hydrogen के लिए, मैकेनिकल मॉडल। और इसके अलावा इसने कहा कि थ्री जो है वो यानी कि जितने फोर टोटल Quantum Number है ना, उनमें से थ्री जो है वो इसने ही जो है इसकी wave Equation है, इसके मॉडल से ही हमें मिले। इससे हमें पता चल गया कि टोटल नंबर कितने हैं क्वांटम के, फोर है, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं Quantum Number में principal Quantum Number. Quantum Number की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? अगर मैं आप मेरे पास आओ, आप मुझसे पूछो कि मतलब मैं कौन हूँ, तो अगर मैं कह दूँ कि सिर्फ मुसलमान हूँ, अब मुझे क्या पता आप नाम पूछ रहे हैं, आप जो है वो किस लिहाज से पूछ रहे हैं, ठीक है। अब एक पर्सन की पूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो बेस कर रही होती है उसके नाम पर, ठीक है, वो किस जगह रहता है, किस शहर रहता है। जब तक कि पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं होगी आपको पता नहीं चलेगा उसके बारे में। ये समझ लें कि बोहर ने जो है वो सिर्फ एक ही चीज़ के बारे में बताया, लेकिन Quantum Numbers जो है वो नेक्स्ट उन चीज़ों को डिवाइड करके उनके बारे में प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देंगे। और ये Quantum Numbers जो है वो मेनली Schrodinger की wave Equation से ड्राइव किया गया। सबसे पहला है principal Quantum Number, जिसको एन से रिप्रेजेंट करना है। इसको कह सकते हैं आप शेल, एनर्जी लेवल या ऑर्बिट। यानी कि ये एक इलेक्ट्रॉन होगा, ये यहाँ पर दरमियान में न्यूक्लियस है, तो ये जो है ये एक इसका शेल होगा, इसके ऊपर एक शेल आप इस तरह से एक और बना सकते हैं, ठीक है।
तो इसने ये कहा इसकी वैल्यू नॉन ज़ीरो है। अब मैं आपसे कहूँ ज़ीरो शेल के अंदर जो है वो कितने इलेक्ट्रॉन है। अब एक शेल है वो अपनी एग्जिस्टेंस तो रखता है ना, हम उसको ज़ीरो तो नहीं ना डील कर सकते। अगर हम कह देंगे कि एन ज़ीरो है, इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉन सारे के सारे न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। इसकी वैल्यू क्या होगी, वन टू थ्री, या अगर आप अल्फ़ाबेट में कहना चाहें के एल एम एन, तो ये अप टू इन्फिनिटी चलती है, बहुत ज़्यादा। जैसे जैसे हमारे पास एटम्स बढ़ते जा रहे हैं, उनमें इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे शेल नंबर बढ़ता जा रहा है। अब यहाँ पर अगर मैं फर्स्ट शेल की बात कर रही हूँ तो उसका न्यूक्लियस से डिस्टेंस ये है, सेकंड का जो है वो, ये फर्स्ट का सॉरी न्यूक्लियस से ये है, सेकंड का ये है और थर्ड का न्यूक्लियस से बढ़ गया। जैसे जैसे एन नंबर बढ़ रहा है वैसे वैसे डिस्टेंस भी बढ़ रहा है। तो मेनली ये क्वांटिटेटिव मेजर होता है साइज़ में, यानी कि ये वाला Principal Quantum Number हमें जो मेन इन्फॉर्मेशन दे रहा है ना वो बता रहा है साइज़ कि कौन से साइज़ का जो है वो इसके पास है, है। नेक्स्ट अगर हमने इसके अंदर एक शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करने हो तो हम कैसे करेंगे, टू एन स्क्वायर। एन अब और मैं कहूँ फर्स्ट के अंदर कितने होंगे तो आप एन के अंदर वन पुट करें, वन का स्क्वायर वन और टू वन ज़ा टू, पहले के अंदर दो हैं, अगले के अंदर जो है वो टू पुट करें, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, अगले के अंदर एट है। उसके बाद जो है वो आप इस तरह से नेक्स्ट जोन जितनी वैल्यूज़ पुट करना चाहते हैं आप इस फार्मूला से उसके इलेक्ट्रॉन निकाल लेंगे। अब ये तो हो गया इलेक्ट्रॉन। अब अगर हमने फार्मूला फाइंड करना हो कि हमने एम फाइंड करने हैं वो कितने हैं एन के अंदर, अब ये जो एम है ना ये हम Magnetic Quantum Number के अंदर डील करेंगे। अभी मैं इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दे रही, लेकिन ये बता देती हूँ कि ये भी नेक्स्ट डिवीजन ही है। उसके लिए अभी आप ये फार्मूला अपने जहन में रख लें, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट जाके इस फार्मूला के ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। नेक्स्ट वाला हमारे पास आ गया Azimuthal Quantum Number. ये बताता है शेप। पहले वाले ने क्या बताया हमें साइज़। इसके अंदर हम डील करेंगे शेल के अंदर फर्दर अरेंजमेंट, सब शेल, सब एनर्जी लेवल या ऑर्बिटल्स, यानी कि ये एक चीज़ थी जिसको बोहर ने बताया ही नहीं हमें। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर या स्पेक्ट्रोमीटर के ज़रिए जब इसको देखा गया हाई रिजॉल्विंग पावर के साथ तो पता चला कि एक इंडिविजुअल लाइन नहीं होती एक स्पेक्ट्रम की, वो फर्दर लाइंस के अंदर डिवाइड है। अब इसकी वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो वन टू थ्री। इसकी वैल्यू क्या होगी, एन माइनस वन। यहाँ पर एन क्या है, अभी अभी हम पीछे पढ़ के आए हैं, एज अभी अभी हम पीछे पढ़ के आए हैं Principal Quantum Number. तो Principal Quantum Number में से अगर हम एक माइनस कर देंगे तो हमारे पास Azimuthal Quantum Number की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। यानी कि अगर एल वन है, सॉरी एल ज़ीरो है तो एन कितना होगा वन, अगर एल वन है तो एन कितना होगा टू, ठीक है। तो इस तरह से आपने एन माइनस वन वाली बात जहन में रखनी है। नेक्स्ट अब ये एल की कितनी है नेक्स्ट टाइप्स, वो किस किस से स्टैंड फॉर, यानी कि किस किस से डिराइव हुए हैं, उनके नाम, शेप कैसी है और इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं। सबसे पहले आता है एस, फिर पी डी एफ। एस के लिए एल की वैल्यू ज़ीरो है, पी के लिए वन है, डी के लिए टू है, एफ के लिए थ्री है। ये एस स्टैंड फॉर करता है शार्प और ये करता है प्रिंसिपल। अब आपने याद रखना है ये प्रिंसिपल एल ई वाला नहीं है, असूलों वाला नहीं है, ये प्रिंसिपल है पाल, ठीक है। अक्सर बच्चों को इसके अंदर भी कन्फ्यूजन होती है, तो ये भी जो है वो mcq निकले तो आपने कन्फ्यूज नहीं होना, ठीक है। और नेक्स्ट है D for diffuse, F for fundamental.
इसकी शेप होती है स्फेरिकल, वो मैंने आगे बना दी है। इसकी होती है डम्बल, वो भी मैंने आगे जो है वो बना दी है। इसकी कॉम्प्लिकेटेड होती है, लेकिन ये जो है वो अक्सर इसको सोसेज से जो है वो मिलाया जाता है। अब सोसेज क्या होता है, एक टाइप का मीट होता है। रुकिए मैं आपको इसकी ना शेप दिखाती हूँ। ये होता है कुछ इस तरह का होता है सोसेज, ठीक है। तो ठीक होगी इसकी शेप आपने देख ली है। नेक्स्ट मैंने कुछ आगे ड्रॉ करने की भी कोशिश की है, वहाँ तो इस तरह की कुछ दिखाई हुई है ना, जब इस तरह की आपस में ज्वाइन करेगी तो फिर ये इस तरह की बन जाएगी, ठीक है। एफ फॉर फंडामेंटल है तो उसकी जो शेप है वो कॉम्प्लिकेटेड है। नेक्स्ट इनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स भी मैंने आगे लिखे हैं। एस के अंदर दो हैं, पी के अंदर सिक्स है, टी के अंदर टेन है, एफ के अंदर फोर्टीन है। आप गौर से देखें इनके अंदर डिफरेंस कितने कितने का आ रहा है, फोर फोर का। टू से सिक्स दरमियान में डिफरेंस कितने का, फोर का। सिक्स से टेन डिफरेंस कितने का, फोर का। अब फार्मूला क्या है इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करने का, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन्स कैसे आए, मुझे कैसे पता चला कि इतने इतने होते हैं। Two into two L plus one, S के लिए आप ज़ीरो पुट करें यहाँ पे एल की जगह, टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो ही हो गया और ये वन बच गया, टू वन ज़ा टू, ये टू आ गया। इसकी जगह वन पुट करें आप तो टू वन ज़ा टू और plus one three, three two ज़ा सिक्स आ गया। इस तरह आप सोन पुट करते जाएँ। इसके अलावा आपको जो है वो फाइंड करना होगा फार्मूला के ज़रिए कि एल के अंदर एम कितने होते हैं। जैसे हमने पीछे फाइंड किया था एन के अंदर एम कितने होते हैं, तो उसके लिए भी फार्मूला जो था उसके अंदर फार्मूला अगर आपने याद करने का तरीका देखना हो तो उसके अंदर जो था हमारे पास फार्मूला, वहाँ पर जो हमारे पास मेन फार्मूला था उसके लिए वो था टू एन स्क्वेयर इलेक्ट्रॉन्स के लिए। हमने टू हटा दिया था तो हमारे पास जो है वो एम की वैल्यू आ गई। यहाँ पर हमारे पास ये वाला है पूरा फार्मूला, तो यहाँ पर अगर हम टू हटा देंगे तो हमारे पास जो है वो एम फाइंड हो जाएंगे एल के अंदर। उसके अलावा यहाँ पे फार्मूला अगर हमने फाइंड करना हो एल फाइंड करने का एन के अंदर, एन क्या है अभी भी मैंने बताया Principal Quantum Number है, और आपने ये वाली बात जो है वो जहन में रखनी है कि ये एन माइनस वन होता है हमेशा से ही, तो इसको फाइंड करने की ज़रूरत नहीं, अपने माइंड में रख लें कि जब एन वन होगा तो एल कितना होगा, तो इस एन की जगह वन पुट करें, one minus one zero, L zero होगा, ठीक है। अब हमने ये देखना है कि किस किस शेल के अंदर या एन के अंदर कितने कितने एल हैं। फर्स्ट वाले एन के अंदर के शेल जिसे कहते हैं उसके लिए एस की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो, अभी अभी हमने फार्मूला में पुट करके देखा। एस सब शेल है और यहाँ पर उसके लिए वन एस का वर्ड यूज़ करेंगे। अगर टू ओ एल है तो इसके लिए वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पर लिखे टू माइनस वन वन आ गया तो एल वन है, यानी कि ज़ीरो से वन तक, S P two S two P. इसी तरह से थ्री में सोन, इसी तरह से फोर में वो आपने वैल्यूज़ जो है वो खुद देख लेनी है किस तरह किस तरह से वो बढ़ती जा रही है। इस तरह इस तरह से इनके इलेक्ट्रॉन्स भी बढ़ते जाएंगे। जैसे एन में यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आएंगे टू, और यहाँ पर टू एन में अगर आप इलेक्ट्रॉन एल के हिसाब से देखना चाहें तो टू प्लस सिक्स हो जाएगा, क्योंकि पी के अंदर सिक्स होते हैं और एस के अंदर टू होते हैं, तो ये एट हो जाएंगे। आप इस तरह से भी जो है वो इसके इलेक्ट्रॉन्स निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास Magnetic Quantum Number. ये एक्सप्लेन करता है मेनली ऑर्बिटल्स की फैको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। सबसे पहले वाला हमें साइज़ बता रहा था, दूसरे वाला हमें शेप बता रहा है और तीसरे वाला हमें ओरिएंटेशन के बारे में बता रहा है।
अगर मैग्नेटिक फील्ड की एब्सेंस हो तो डिफरेंट डायरेक्शन या डिफरेंट शेप के जो ऑर्बिटल होते हैं उनकी सेम होती है एनर्जी, उसको कहते हैं डीजनरेट ऑर्बिटल्स। अभी हमने जो है वो अभी एम जो थे वो देखे एन के अंदर किस तरह से फार्मूला से निकालने हैं, और अभी हमने एम के जो है वो देखे एल के अंदर किस तरह से फार्मूला में निकालने हैं। तो अगर ज़ीरो है, ठीक है, तो अगर वो टू एल प्लस वन वाले फार्मूला के अंदर, ठीक है, अगर आप टू एल प्लस वन वाले फार्मूला के अंदर एल की वैल्यू जो है वो ज़ीरो पुट करेंगे, ये वाले एल की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे तो ये ज़ीरो इंटू टू ज़ीरो ही हो गया। तो यहाँ पर कितनी तादाद आ गई, वन। अच्छा, अक्सर बच्चे ना यहाँ पे एक कन्फ्यूजन कर जाते हैं, वो कहते हैं कि यहाँ पर इसका आंसर क्या आ गया, वन, तो वो यहाँ पर एम की जगह पुट कर देते हैं वन, जो कि गलत है। नो डाउट उसकी तादाद वन आई है, लेकिन वहाँ हमने जो यहाँ एम की वैल्यू पुट करनी है वो ज़ीरो ही आएगी, ठीक है। जिस तरह अगर आप यहाँ पर जो है वो वन पुट करें तो टू वन ज़ार टू प्लस वन थ्री, अब तादाद थ्री आई है, यहाँ पर थ्री नहीं पुट करने बैठ जाना, ज़ीरो प्लस माइनस वन यानी कि एक ज़ीरो हो गया, एक प्लस वन हो गया और एक माइनस वन हो गया, तो टोटल कितनी तादाद होगी, थ्री। इस लिहाज से जो है वो तादाद देता है फार्मूला, हमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बताता इसकी। तो इसके थ्री डीजनरेट ऑर्बिटल्स आ गए हमारे पास, ठीक है, P X P Y P Z, ये सिर्फ पी के लिहाज से मैंने लिखे हैं, आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, इसकी शेप जो है वो कुछ इस तरह से आती है, ठीक है। पी एक्स के लिए इसकी शेप ये होगी, पी वाई के लिए शेप इसकी ये होगी, और पी जी या जिस तरह से भी आप प्लेन जिस तरह को ड्रा करेंगे इसकी शेप जो है वो उसी तरफ को चली जाएगी। तो यहाँ पे एग शेप्ड होते हैं मेनली ओरिजिन से, सिमेट्रिकल डिस्पोज्ड हुए होते हैं वन ऑफ थ्री एक्सिस, जिस भी एक्सिस के ऊपर होंगे उसके अलोंग पैरेलली मूव करेंगे उसकी ऑर्बिटल एक्सिस के। नेक्स्ट अगर इस एल की जगह जो है वो आप यहाँ पर पुट करेंगे टू, ठीक है, यहाँ पर अगर आप टू एल प्लस वन जो फार्मूला है आपके पास, इसमें जो है वो एल की जगह पुट करेंगे टू, तो ये इसकी वैल्यू फाइव आ जाएगी, वो फाइव यहाँ पर मैंने लिख दी है, ठीक है। इसकी शेप सबके लिए कुछ इस तरह की होगी, और अगर डी जी होगा तो ये इस तरह से जी के लिए ये, और साथ में एक यहाँ पर एक छोटा सा ऑर्बिट होगा, यानी कि इसके टोटल फोर लोब होंगे। इसके टोटल टू लोब्स हैं, यहाँ जहाँ मैं टिक लगा रही हूँ, इसके टोटल जो है वो टू लोब्स हैं, इसके टोटल फोर लोब्स हैं, लेकिन सिर्फ एक डी जी होगा जिसके अंदर टू लोब्स होंगे इसके, ठीक है। डी एक्स वाई के लिए इसकी वैल्यू माइनस टू होगी, डी जो है वो वाई जी के लिए माइनस वन है, एक्स जी के लिए प्लस वन है, और ये एक्स स्केयर से लेकर वाई स्केयर तक। अब आपने जो है वो इस एक्स स्केयर से माइनस नहीं कहना, ये जहाँ पे माइनस का साइन है ये टू डैश डैश का साइन है, एक्स स्केयर से वाई स्केयर तक, तो ये प्लस टू इसकी वैल्यू है, और डी जी स्केयर जिसके दो लोब्स हैं उसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। नेक्स्ट से आ जाता है एफ, एफ के अंदर अगर हम यहाँ पर एफ के लिए यहाँ पर पुट करते हैं थ्री, ठीक है, तो ये टू इंटू थ्री हो गया सिक्स और प्लस वन कितना हो गया सेवन, तो ये सेवन है और उनकी वैल्यूज़ मैंने यहाँ पर लिख दी है। नेक्स्ट लास्ट वन हमारे पास आ जाता है स्पिन Quantum Number. ये रोटेशन के बारे में बताता है। पहले ने बताया हमें साइज़ के बारे में, दूसरे ने शेप के बारे में, तीसरे ने ओरिएंटेशन के बारे में, उसने हमें बताया रोटेशन किसकी, इलेक्ट्रॉन की अपने ही एक्सिस के अराउंड। 1925 के अंदर जो है वो दो साइंटिस्ट ने इसे गोल्डस्मिथ और उहलेनबॉश ने दिया। डुबलेट इसका लाइन स्ट्रक्चर था, डुबलेट लाइन स्ट्रक्चर यानी कि इस तरह का इसका जो था वो लाइन स्ट्रक्चर था, और इसके दरमियान जो स्पेस थी as compare to azimuthal, as compare to other fine spectrum बहुत ज़्यादा थी, ठीक है, वाइडली थी।
एंटी क्लॉकवाइज के लिए इसकी वैल्यू थी मोमेंटम की यहाँ पर प्लस वन ओवर टू और क्लॉकवाइज के लिए माइनस वन ओवर टू। ये अपोजिट स्पिन क्यों थी? ताकि इलेक्ट्रॉन्स के दरमियान जो रिपल्शन है वो कम से कम हो जाए। अब लास्ट टॉपिक जो है वो इस चैप्टर का, इसके बाद जो है वो इंशाल्लाह इस चैप्टर को हमने जो है वो with in one hour revise और अच्छी तरह कॉन्सेप्ट से क्लोज कर देना है इंशाल्लाह। तो यहाँ पर इसकी एनर्जी जो है वो एस पी डी एफ, सबसे ज़्यादा एनर्जी एफ़ की होगी, ठीक है। जैसे हमने n + l rule पढ़ा तो ऊपर ऊपर जाते जाते तो उनकी एनर्जी बढ़ती जाती है ना, इस तरह से एफ़ की एनर्जी जो है वो ज़्यादा होगी। लेकिन पेनिट्रेशन में अगर पावर देखें तो वो एस की ज़्यादा होगी, किसी के अंदर पेनिट्रेट करने की पावर। अब हमने जो है वो Electronic Configuration को किस तरह से अरेंज करना होता है, हमने अरेंज करना होता है n + l rule के ज़रिए। ये तो n + l rule होता है आपके समझने के लिए कि हमने किस तरह से जो है वो इसको पुट करना है। उसके अलावा जो हमने Electronic Configuration लिखनी होती है ना, वो मेनली उसके लिए जो है वो यही है कि उसके लिए होता है school school, public school, public school, divisional public school, divisional public school. उसके बाद आ जाता है नास पे फैसलाबाद डिविजनल पब्लिक स्कूल, फिर इसको दोबारा से एक बार लिख लिए फैसलाबाद डिविजनल पब्लिक स्कूल। इसके साथ लिखे वन, इसके साथ लिखे टू, इसके साथ भी आएगा टू, इसके साथ आएगा थ्री, फिर इस तरह से इसको जो है अब वन टू हो गए थे एस के, तो ये थ्री से स्टार्ट होगा। इसके साथ नेक्स्ट थ्री पी आ जाएगा, इसके साथ जो है वो आ जाएगा अभी अभी हाँ फोर एस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है वो थ्री डी आ जाएगा। इस तरह से सोन ये मूव करता जाएगा। ये तो है जैसे इसका याद करने का तरीका। और यहाँ पर आपने याद रखना है, यहाँ पर दो के अंदर एनोमली है, दो डी सीरीज़ के अंदर एक क्रोमियम और दूसरा जो है हमारे पास आ जाता है कॉपर। उसके अंदर क्या होता है, ये जो फोर एस वाला आपको नज़र आ रहा है, इसके अंदर आपको नज़र आ रहे होंगे हमने दो इलेक्ट्रॉन, लेकिन उसके अंदर जो है वो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होता है और एक जो है वो जंप करके थ्री डी के लास्ट में चला जाता है ताकि जो है वो स्टेबल कन्फिग्रेशन हमारे पास आ जाए। लेकिन आपने वो जो है वो अनोमली इसके साथ ही आपने उसको याद रखना है कि वो अनोमली क्यों है और किस तरह से इसके अंदर आती है। तो n + l के जो है वो दो शेल को ऐड करने से जो है वो आपने यहाँ पर इसका लिख देना कि किस तरह से आ जाएगा। लेकिन अगर दो ऐसे हमारे पास आ गए हैं जिनकी n + l value same है, जैसे यहाँ पर मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ टू पी और three S, to P, P के लिए क्या वैल्यू होगी वन, तो टू प्लस वन थ्री, और अगर मैं थ्री एस देखूँ तो उसके लिए एन की वैल्यू होगी थ्री और एस की वैल्यू होगी ज़ीरो। मैं यहाँ लिख भी देती हूँ, टू पी के लिए जो है यहाँ पर टू प्लस वन, ठीक है, और यहाँ पर जो है वो हमारे पास टू पी के बाद आ जाए थ्री एस, तो ये है यहाँ पर आ जाता हमारे पास थ्री प्लस ज़ीरो, तो ये दोनों थ्री थ्री आ गया। अब हमने यहाँ पर n + l rule कहाँ गया, अब कहाँ किसको पहले लिखें, हम उसको पहले लिखेंगे जिसका जो है वो एन स्मॉल हो। अब इसका एन स्मॉल है तो टू पी को हम पहले लिखेंगे, थ्री एस को हम बाद में लिखेंगे। अब ये बात अपने आप ने जहन में रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट हमें तीन प्रिंसिपल भी बताए गए जिसके ज़रिए जो है वो हम सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले था Afbau's Principle, वो ये कहता था filling of electron in a subshell according to their increasing energy level, यानी कि वो मेनली n + l को ही डिस्क्राइब कर रहा था, जैसे जैसे एनर्जी बढ़े। अब एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एन के, जैसे जैसे एन बढ़ता है एनर्जी बढ़ती है, जैसे जैसे एन नंबर बढ़ेगा, जैसे जैसे एनर्जी बढ़ेगी उस लिहाज से जो है वो अपनी अरेंजमेंट करनी है।
नेक्स्ट आ जाता है Pauli's Exclusion Principle. अब इसको याद करने का क्या तरीका है, अब यहाँ पर लिखा ओपोजिट स्पिन, अब इसमें भी डबल पी है और स्पिन में भी पी है, तो आपने इस पाउली के पी को इनके साथ रिलेट करके याद करना है, ओपोजिट स्पिन। ओपोजिट स्पिन है तो मतलब क्या होगा, सेम ऑर्बिटल, यानी कि पी एक्स अगर एक ही मैं ऑर्बिटल लेती हूँ पी एक्स, तो उसके लिए जो स्पिन होगी वो इस तरह की, सॉरी इस तरह की स्पिन आएगी, ठीक है, इस तरह की जो स्पिन आएगी उसके लिए ओपोजिट स्पिन। तो इससे ये मुराद हुआ कि ये बहुत इम्पॉसिबल है पॉली इलेक्ट्रॉनिक एटम के लिए कि वो एक ही टाइम पर चारों Quantum Number की वैल्यू सेम रखे। जैसे यहाँ पे मैंने नीचे एक एग्जांपल जो है वो दिखाई हुई है। फर्स्ट इलेक्ट्रॉन के लिए एन अगर वन हो, एल ज़ीरो हो, एम ज़ीरो हो, ठीक है। अब ये तो आपको भी मैंने बताया किस तरह किस तरह से ये वैल्यूज़ आती हैं, तो सेकंड के लिए भी सारा कुछ वही है, लेकिन, लेकिन यहाँ पर सिर्फ फोर्थ क्वांटम जो है वो इसकी सारी वैल्यू सेम होने से नहीं, नहीं होने देता, यानी कि एक ओप-, जो है वो क्लॉकवाइज रोटेशन होती है, एक एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन होती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Hund's Rule. Hund's Rule जो है वो पॉली का बिल्कुल ऑपोजिट है। वहाँ पर ऑपोजिट स्पिन थी, यहाँ पर सेम स्पिन है। सेम स्पिन है तो क्या मतलब हुआ, डिफरेंट ऑर्बिटल्स होंगे। अब यहाँ पर अगर मैं कहूँ ये तीन ऑर्बिटल्स हैं और मेरे पास सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन हैं, अब मैं क्या करूँगी, पहले पी एक्स को भरने लग जाऊँगी? नहीं, पहले मैं पी एक्स में एक डालूँगी, फिर मैं पी वाई में एक डालूँगी और दोनों को सेम स्पिन में डालूँगी क्योंकि डिफरेंट ऑर्बिटल्स हैं। नेक्स्ट शेप है आपके पास, तो ये वन एस है, उसके बाद ये टू एस है, दरमियान में नोडल प्लेन है, ये सरफेस एरिया। तो आपने याद रखना है कि जैसे जैसे नंबर ऑफ जो है वो साइज़ बढ़ता है वैसे वैसे जो है वो साइज़ ऑफ अ सबशेल भी जो है वो बढ़ता है, और प्रोबेबिलिटी जो होती है वो इलेक्ट्रॉन के नोडल प्लेन या सरफेस के अंदर ज़ीरो होती है बिल्कुल। तो अभी अभी हमने ये सारा कुछ पढ़ा है, तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि अभी मैं आपको अल्लाह हाफिज़ कहने वाली हूँ तो ऐसा कोई सीन नहीं है। अब ये पूरे चैप्टर पढ़ा है, मैं आपको जो है वो एक mcq देती हूँ, आपने जो है वो उस mcq को देखें। मैं एक बार रीड कर देती हूँ। Which of the following is incorrect, ठीक है, फॉर ऑल एलिमेंट्स या आइसोटॉप्स के लिए Nucleons क्या होता है, ठीक है, वो आपको पता ही है, Nucleons होता है पी प्लस एन। तो वो कह रहा है तमाम एलिमेंट्स और आइसोटॉप के लिए Nucleons हमेशा होता है P is equal P plus N. दूसरी स्टेटमेंट है all masses is concentrated in nucleus. उसके बाद तीसरा है atom as a whole is always neutral, और चौथा है इसके अंदर नन ऑफ these. अब इसका आंसर जो है वो आप सोचें और इसका आंसर जो है वो आप नीचे कमेंट में मुझे बता दें। इसके अलावा मैं इसका आंसर अभी नहीं बता रही ताकि आप सोच लें। आप, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका आंसर लिख दूँगी, अगर आपको ना पता चले तो वहाँ से देख लीजिएगा। लेकिन जो लोग अभी सोच रहे हैं कि इसका आंसर नन ऑफ these है, उनको मैं बहुत बड़ी शाबाशी देना चाहूँगी, ठीक है। पर उस शाबाशी से पहले जो है वो आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। बाकी आप बड़े सियाने बच्चे हैं। अल्लाह हाफिज़।